ये Parag Parikh flexi cap fund सब इसे सजेस्ट करते हैं और सब इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं। तो ऐसा क्या है इस फंड में कि सब इसे सजेस्ट कर रहे हैं और सब इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं? तो आज हम इस वीडियो में ये समझेंगे कि क्यों लोग इसे सजेस्ट करते हैं और क्यों लोग इसमें इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, because इसका AUM कुछ सालों में ही डबल ट्रिपल हो गया है। और हम ये फिर समझेंगे कि फ्लेक्सी कैप कैटेगरी में ही क्यों इन्वेस्ट करें, और भी बहुत सारी कैटेगरी है, फ्लेक्सी कैप में ऐसा क्या खास है। Then क्या हमें इस फंड में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए कि सिर्फ ये प्रमोशन के लिए मार्केटिंग गिमिक है। Then किन लोगों को इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए, हम ये भी समझेंगे। सो, इसके लिए मैंने अपने वीडियो को फोर पार्ट्स में डिवाइड किया है। नंबर वन, मैं आपको कुछ उसके बेसिक इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करूंगा फंड से रिलेटेड। नंबर टू, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हम उसके स्ट्रैटेजी को समझेंगे, फंड की क्या स्ट्रैटेजी है। Then third, हम उसके रिस्क और रिटर्न को समझेंगे in compare to benchmark and peers. Then फिर हम उसके पोर्टफोलियो एलोकेशन को समझेंगे, उसके एलोकेशन क्या है, उसकी सेक्टर वाइज एलोकेशन क्या है, उसके कंपनी वाइज एलोकेशन क्या है। Then हम उसके फाइनल वर्डिक्ट देंगे कि भाई कैसा है फंड, किसे इन्वेस्ट करना चाहिए और क्यों इन्वेस्ट करना चाहिए। Hello everyone, I am C Raunak Ramraika, welcome you all to the channel Mind Your Finance. तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। तो अगर हम देखें Parag Parikh flexi cap fund में, अगर हम कुछ बेसिक डिटेल्स को समझे फंड की, तो age of the fund eight years seven months. तो देखेंगे आप इसमें अच्छा खासा पास्ट ट्रैक रिकॉर्ड है जिसमें आप इसके रिटर्न को, रिस्क को, सबको जज कर सकते हैं कि भाई ये फंड कैसा है। तो ये एक अच्छी बात है। Then अब इसके अगर हम एसेट अंडर मैनेजमेंट की बात करें तो that is eighteen thousand crore, और ये आप देखेंगे कुछ पास्ट वन और टू ईयर टू ईयर्स में ये अच्छा खासा बढ़ा है, क्योंकि इसमें भरोसा इन्वेस्टर्स को आने लगा है कि नहीं अच्छा फंड है, मैनेज अच्छा से हो रहा है, रिस्क को अच्छा बैलेंस कर रहा है। Then अगर हम इसके एक्सपेंस रेशियो की बात करें तो that is point eight three percent. तो अगर हम इससे इसके कैटेगरी से कंपेयर करें तो ये कम है, because category का जो एवरेज है वो मोर देन वन है। सो ये भी एक अच्छी बात है। Then अगर इसकी हम बेंचमार्क की बात करें वो है आपका निफ्टी 500। तो निफ्टी 500 का बेंचमार्क है जिससे इसका कंपेरिजन होता है। Then exit load की बात करें, मैं जनरली एग्जिट लोड को उतना प्रेफरेंस नहीं देता हूँ क्योंकि वो जनरल है, उस वो नॉर्मल सबको पता है। बट यहाँ पे क्या है कि जो एग्जिट लोड है, अगर आप अपने फंड को रिडीम करते हैं विद इन वन ईयर तो आपको जो एग्जिट लोड लगता है वो टू परसेंट लगता है, और अगर आप एक साल से दो साल के बीच में रिडीम करते हैं तो आपको एक परसेंट का एग्जिट लोड लगता है। ये थोड़ा एग्जिट लोड ज़्यादा है, बट जो फंड की स्ट्रैटेजी है और जो इन्वेस्टमेंट होराइजन आपको समझ में आएगा, जो मैं वीडियो में आगे डिस्कस करूंगा, तो आपको समझ में आएगा कि इस एग्जिट लोड का उतना कोई खास मतलब नहीं है, because आपका investment more than that period होने वाला है। चलिए तो अब हम समझते हैं कि फंड की स्ट्रैटेजी क्या है, स्ट्रैटेजी ऑफ the fund. तो नंबर वन स्ट्रैटेजी फंड की है कि invest like buying business, means ये शेयर्स में नहीं इन्वेस्ट कर रही, ये बिजनेस मॉडल में इनको भरोसा है, उसके बिजनेस मॉडल में उनको भरोसा है, इसलिए वो इन्वेस्ट कर रहे हैं। वो शॉर्ट टर्म फॉल और गेन का जो बेनिफिट है वो लेने के लिए नहीं इन्वेस्ट कर रहे। सेकंड, वैल्यू इन्वेस्टिंग। ये उन कंपनियों में इन्वेस्ट करती हैं जहां शायद आपको शॉर्ट टर्म में या एक दो ईयर में आपको अच्छा रिटर्न देखने ना मिले, बट ओवर द पीरियड आपको मल्टी बैगर रिटर्न या अच्छे रिटर्न्स देखने मिलते हैं। लाइक हीरो मोटोकॉर्प, आई एक्स, जहां पहले बहुत स्टैगनेंट चलते थे ये शेयर्स, बट आपको अच्छा खासा रिटर्न अभी दिया है इन्होंने। तो इस टाइप की वैल्यू इन्वेस्टिंग में इनका फोकस रहता है। Number third, bottom up approach. ये कंपनी की फंडामेंटल्स को देख के शेयर को सेलेक्ट करते हैं। फोर्थ, इंटरनेशनल एक्सपोजर। जी हाँ, फंड में आपको इंटरनेशनल एक्सपोजर भी देखने को मिलता है। यहाँ पे यूएस की बेस्ट कंपनीज के आपको स्टॉक्स मिलते हैं, लाइक अमेजॉन, फेसबुक, गूगल, माइक्रोसॉफ्ट। तो आपको एक डाइवर्सिफिकेशन भी यहाँ बहुत अच्छा मिल जाता है इंटरनेशनल स्टॉक्स का। Then fifth is buy and hold strategy. इनका ये नहीं है कि शेयर को ख़रीदना बेचना है या फिर शॉर्ट टर्म बेनिफिट्स के लिए ख़रीदना बेचना है, इनका है बाय एंड होल्ड स्ट्रैटेजी। इसीलिए अगर देखेंगे इनका टर्नओवर रेशियो तो वो 15 टू 16% है, और वहीं इनके कैटेगरी का टर्नओवर रेशियो देखेंगे तो वो मोर देन 100 है। तो आपको इससे पता चल जाता है कि उन्हें अपने स्टॉक्स पे भरोसा है। Then sixth is limited and concentrated stock. इन्होंने अपने पोर्टफोलियो में ओनली 27 स्टॉक्स को होल्ड किया है। तो इसका बेनिफिट भी है कि आपको रिटर्न एवरेज आउट आपके नहीं होते, आपको एक अच्छा रिटर्न प्रोवाइड करता है। बट इसका एक नेगेटिव पॉइंट भी है कि थोड़ा रिस्क बढ़ जाता है आपका, क्योंकि इसमें लिमिटेड स्टॉक्स है आपके पास। चलिए तो अब हम इसके रिस्क और रिटर्न को समझते हैं। अब आप अपने स्क्रीन पे इसके 1 ईयर, 3 ईयर और 5 ईयर रिटर्न को देख रहे होंगे। तो आप देख सकते हैं इस फंड ने कंसिस्टेंटली अपने कैटेगरी को बीट किया है। और आप इसके अल्फा को अगर देखेंगे, अल्फा मीन्स फंड ने क्या एक्स्ट्रा रिटर्न प्रोवाइड किया है आपको बेंचमार्क से। तो आप अगर फंड का अल्फा देखेंगे तो 12.83, वहीं अगर आप कैटेगरी का अल्फा देखेंगे तो 1.46। तो आप देखेंगे कि ह्यूज डिफरेंस है, तो एक बहुत अच्छी बात है। अब इसकी अगर शार्प रेशियो की बात करें तो फंड का शार्प रेशियो 1.37 है और कैटेगरी का शार्प रेशियो 0.73 है। शार्प रेशियो क्या होता है कि रिस्क एडजस्टेड रिटर्न आपको बताता है, मतलब हर वॉलेटिलिटी के लिए आपको क्या रिटर्न मिल रहा है। तो आप देखेंगे आपको इस फंड में कैटेगरी से बहुत अच्छा रिटर्न मिल रहा है। अब इसके अगर स्टैंडर्ड डेविएशन की बात करें तो वो 18% है, वहीं कैटेगरी का स्टैंडर्ड डेविएशन आपका 22% है, तो वो भी बहुत अच्छी बात है। अब इसके अगर हम बीटा की बात करें तो 0.73 है फंड का, और वहीं अगर आप कैटेगरी की बात करेंगे तो 0.93 है, तो वॉलेटिलिटी भी कम है। तो इसका मतलब इसका अगर रिस्क पैरामीटर की बात करें तो स्टैंडर्ड डेविएशन और बीटा से हमें ये पता चल रहा है कि इस फंड में इन कंपेयर टू कैटेगरी कम रिस्क है। और इसके वैल्यूएशन की अगर हम बात करें तो अगर इसके प्राइस टू अर्निंग रेशियो की बात करें तो दैट इज़ 23, और अगर वही कैटेगरी का पीई बात करें तो कैटेगरी की पीई से इसका पीई बहुत ही कम है। Even though large cap fund का जो पीई है उससे भी इसका पीई कम है, तो ये एक बहुत अच्छी बात है। एक बात और मैं आपको बता दूं, मैंने इस तरह के Mutual Fund से related interesting and knowledgeable videos और भी बनाए हैं, जिसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप चाहे तो वहां से चेकआउट कर सकते हैं। चलिए तो अब इसके एसेट एलोकेशन या पोर्टफोलियो ऑफ द फंड को हम समझ लेते हैं। तो इन्होंने जाइंट कंपनीज में 59% इन्वेस्टमेंट किया हुआ है, लार्ज कंपनीज में 22%, मिड कैप कंपनीज में 15% एंड स्मॉल कैप कंपनीज में 4%। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि इन्होंने टोटल लार्ज कंपनीज में 82% का इन्वेस्टमेंट करके रखा है। और यही खूबसूरती है फ्लेक्सी कैप फंड की। फंड मैनेजर मार्केट सिचुएशन और कंडीशन को देख के डिसाइड कर सकता है कि उसे लार्ज कैप में इन्वेस्टमेंट करना है या मिड कैप में करना है या स्मॉल कैप में करना है। बेस्ड ऑन मार्केट परफॉर्मेंस, कैसा परफॉर्मेंस कौन सेक्ट किस सेक्टर का है उसके बेसिस में वो चेंज कर सकता है, किसी में भी इन्वेस्ट कर सकता है। और ये एडवांटेज आपको लार्ज कैप या मिड कैप या स्मॉल कैप में नहीं मिलता है। सेक्टरल एलोकेशन की बात करें तो उन्होंने टेक्नोलॉजी में 34% का इन्वेस्टमेंट किया है, फाइनेंशियल्स में 25%, सर्विसेज में 9%, ऑटोमोबाइल्स में 8% एंड एफएमसीजी में 7%। तो आप देख सकते हैं कि इन्होंने टेक्नोलॉजी, फाइनेंशियल्स एंड ऑटोमोबाइल्स, जो कि ऐसा एक्सपेक्टेड है कि अब ग्रो करेगा और ज़्यादा ग्रो करेगा, तो इन्होंने इसी को फोकस किया हुआ है। सो, अब अगर हम इसकी टॉप होल्डिंग्स की बात करें तो आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं इन्होंने गूगल में 9% का इन्वेस्टमेंट किया हुआ है, बजाज होल्डिंग्स में 8%, माइक्रोसॉफ्ट में 8%, आईटीसी में 7%, अमेजॉन में 7%, आईएक्स में 6%, फेसबुक में 6%। तो आप इसकी होल्डिंग से देख सकते हैं कि इन्होंने 30% का जो इन्वेस्टमेंट है वो इंटरनेशनल स्टॉक्स में भी किया हुआ है, जो कि बहुत ही अच्छी कंपनीज है, तो इसलिए आपको अच्छा रिटर्न प्रोवाइड करके दे पाती है। अगर अब हम फाइनल वर्डिक्ट की बात करें तो फंड का स्ट्रॉन्ग स्टॉक सिलेक्शन है और ये वैल्यू इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजी को फॉलो करती है और high risk and low return in compare to benchmark and category provide करती है और ये आपको इंटरनेशनल एक्सपोजर भी प्रोवाइड करती है, जिससे आपको एक अच्छा खासा डाइवर्सिफिकेशन मिल जाता है। तो अगर हम इसे ओवरऑल देखें तो एक अच्छा फंड है और आपको इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए। बट अगर आपका टाइम होराइजन लॉन्ग टर्म है, मतलब five to seven years minimum है, तो ही आप इसमें इन्वेस्ट कीजिए, because ये वैल्यू इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजी को फोकस करती है और इन फंड्स में वॉलेटिलिटी भी थोड़ा ज़्यादा होता है। तो अगर आपका टाइम होराइजन लॉन्ग टर्म के लिए तो ही आपको इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए। अगर शॉर्ट टर्म पीरियड आपका टाइम होराइजन है तो आपको इन फंड्स में इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए। सो एट द एंड अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो do like, share and subscribe to the channel and don't forget to press the bell icon, और बेल आइकॉन दबाते से ऑल का बटन क्लिक कर लीजिएगा।